हेलो एवरीवन, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ sambhar masala की बहुत ही सिंपल सी रेसिपी। तो इसके लिए हमें चाहिए एक पैन, धीमी आंच पर रख लेंगे। डेढ़ से दो चम्मच हम चने की दाल लेंगे। इसके बाद हम डेढ़ से दो चम्मच उड़द की दाल लेंगे, बिना छिलके वाली। आप चाहें तो साबुत उड़द भी ले सकते हैं, बट ये इसमें छिलके वाला यूज़ नहीं करना है। अब इसके बाद हम चार से पाँच चम्मच धनिया ले लेंगे। धनिया का क्वांटिटी सबसे ज़्यादा रहता है sambhar masala में। इसके बाद हम डालेंगे 10 से 11 लाल सूखी मिर्च। अगर मिर्च का साइज़ ज़्यादा बड़ा है तो आप 8 से 10 भी यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद हम इसे बिल्कुल ही लो फ्लेम पर यानी धीमी धीमी आंच पर धीरे धीरे हम इसे रोस्ट करेंगे तब तक जब तक कि इसमें से बहुत ही अच्छी सी खुशबू ना आने लगे। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर मसालों में से अच्छी सी खुशबू आ रही है तो मैं यहीं पर डाल रही हूँ डेढ़ चम्मच मेथी के दाने। आप इसका क्वांटिटी थोड़ा बहुत कम ज़्यादा कर सकते हैं, डेढ़ से दो चम्मच कर सकते हैं। फिर जीरा डाल देंगे डेढ़ से दो चम्मच, ये भी यहाँ डाल देंगे। इसके बाद यहाँ मैं डाल रही हूँ करी पत्ता। आप करी पत्ता सूखा या फिर नॉर्मल जो फ्रेश तोड़ते हैं वो भी डाल सकते हैं। फिर एक से डेढ़ चम्मच काली मिर्च डाल देंगे और फिर इन मसालों को हम अच्छी तरह से रोस्ट करेंगे। रोस्ट करते समय हमें सिर्फ एक ही बात का ध्यान रखना है कि मसालों को कंटिन्यू इसे चलाना है धीरे धीरे और फ्लेम बिल्कुल ही धीमी होनी चाहिए, लो फ्लेम होनी चाहिए। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर करी पत्ता थोड़ा मुश्किल कर रहा है तो हम इसके पत्ते निकाल देते हैं, तोड़ देते हैं, तो हमें इसे भूनने में आसानी होगी। तो ये देखिए, इस तरह से आप इसके पत्तों को और डंठलों को भी तोड़ दीजिए और भून लीजिए अच्छे से। अब इन मसालों को हमें तब तक भूनना है जब तक कि इसमें से धीरे धीरे धुआं आना शुरू ना हो जाए। जैसे ही इसमें से धुआं आना शुरू हो जाता है हमें बस उसी समय फ्लेम को बंद कर देना है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इसमें से धुआं आना जस्ट स्टार्ट हुआ है, तो बस यहीं पर हम फ्लेम को बंद कर देंगे। ओवर रोस्ट नहीं करना है मसालों को, बस हल्का सा रोस्ट करना है ताकि इसमें से मॉइस्चर चला जाए और इसमें एक अच्छा सा फ्लेवर आ जाए। अब हम इन मसालों को एक प्लेट में निकाल देंगे क्योंकि हमें इन्हें ठंडा करना है और उसके बाद पीसना भी है। सो फ्रेंड्स, अभी ये मसाले थोड़े गर्म हैं तो हमें एक काम और करना है। इस मसाले में हमें हींग डालना है, तो एक चम्मच या फिर आधा छोटा चम्मच हम हींग डाल लेंगे, इससे अच्छा टेस्ट आता है। उसके बाद एक छोटा चम्मच हम यहाँ हल्दी डालेंगे। हल्दी डालने से मसाला का जो लाइफ है थोड़ा बढ़ जाता है, आप ज़्यादा लंबे समय तक इसे रख सकते हैं। सो फ्रेंड्स, जैसे ही मसाला ठंडा हो जाए आप उसे ग्राइंडर जार में डाल दीजिए और उसे बिल्कुल ही अच्छी तरह से बारीक पीस लीजिए। तो फ्रेंड्स, ये लीजिए, हो गया तैयार हमारा sambhar masala, बिना मिलावट वाला, बहुत ही कम दाम में और बहुत ही आसानी से आप इसे घर में बनाएंगे और ये काफ़ी टेस्टी लगता है। तो फ्रेंड्स, आप इस मसाले को एक एयर टाइट कंटेनर में डाल दीजिए और आप इसे लंबे समय तक स्टोर करके रख सकते हैं। चार से पाँच बार बनाने जितना ही आप बनाइए और उसे ये देखिए इस तरह से स्टोर करके रख दीजिए। तो मैंने भी इसे स्टोर करके रख दिया है। तो फ्रेंड्स, आपको मेरे ये सांभर मसाले की रेसिपी कैसी लगी है, अच्छी लगी है तो वीडियो को LIKE कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा SHARE कीजिए, साथ ही मेरे चैनल को SCRIBE कर लीजिए। तो इस तरह के वीडियोस आपको फ्यूचर में भी मिलते रहेंगे। हम फिर मिलेंगे नए वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।